वेलकम टो इश्यानी वेडियोज भागी लक्ष्मी का आज का एपिसोड तो आपने देखा ही होगा और अगर नहीं देखा तो कोई बात नहीं आप ZTV और Z5 आप डाउनलोड करके कभी भी और कई भी एपिसोड देख सकते हैं आने वाले एपिसोड में रिशी लक्ष्मी के सामने एक सबसे बड़ी सिच्वेशन आने वाली है घर के अंदर गलती से ही एक ऐसा सदसे किड्नैप होने वाला है जो कि यहां पर पूरी तरह से बखेडा खड़ा कर देगा अब आखिर में क्या सच में शालू किड्नैप हुई है आपको बताएंगे सारी बाते इस वीडियो के अंदर लेकिन उसको बताने से पहले आप सब एक लाइक जरूर कर दीजेगा क्योंकि हम आपके लिए काफी जादा महनत करके ऐसे ही रियल और इंट्रस्टिंग अपडेट लाते रहते हैं आप एक लाइक करेंगे हमें अप्रिसियेशन मिलेगी और हम आपको ऐसी ही रियल और इंट्रस्टिंग अपडेट हमेशा प्रोइट कराते रहेंगे बात करें आने वाले एपिसोड की तो आने वाले एपिसोड में रिशी और लक्ष्मी दोनों एक दूसरे के नजदिक आते हैं और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि उन दोनों की नजदिकियां देखी नहीं जाती मलिश्का से मलिश्का उन दोनों के बीच में आती है और रिशी को यहाँ पर रोकती है जिसके बाद में रिशी एक बार फिर से मलिश्का के सामने अपने दिल की बात रखता है कि लक्ष्मी उसे हर जेगे दिखाई दे रही है और लक्ष्मी यहाँ पर उसके दिल से निकल नहें रही है करे तो करे क्या जिसके बाद में अब यहाँ पर रिशी और लक्ष्मी थोड बड़े मज जाती है लाइट कैसे गुम हो गई लाइट क्यों नहीं आ रही इसी बीच में इसी दौरान बलविंदर किड्नैप करने की कोशिश करता है वो भी यहाँ पर लक्षमी की बहन को लेकिन यहाँ पर किड्नैपिंग से पहले ही काफी जादा गडबड हो जाती है ऐसी धमकी देने वाला है जो कि सुनकर वो काफी जादा चौक जाएगा अब वो कौन सा सदस्य है वो तो आपको आने वाले एपिसूड में पता चलेगा लेकिन वहीं दूसरी तरफ एक सबसे रोमेंटिक मोमेंट आने वाला है जहाँ पर रिशी और लक्षमी एक दूसरे क लेकिन मैं सच बोल रहा हूँ जबसे मुझे गोली लगी है तब से जबसे मैं तुम्हें देख रहा हूँ मेरे मन में तुम्हीं आ रही हो तुम्हारे अलवा कोई और नहीं आ रहा है बार बार तुम्हारा ही खयाल क्यों आ रहा है मुझे मैं सोचने पर मजबूर हूँ जि वो सिर्फ होता है एक अलगी नजरिया जो की देख रहे होते हैं करिश्मा और उसके साथ में उसकी बेहन भी जिसके बाद में कहानी में और भी कई सारे ट्विस्ट आएंगे वैसे आपको क्या लगता है कौन हुआ है किटनैप कमेंट करके जरूर बताना चैनल परने हो तो स्क्राइब जरूर कर लेना